22 दिनों से इजराइल आसमान से गाजा पर बमों की बारिश कर रहा है, लेकिन नेतन्याहू की सेना अब एक कदम और आगे बढ़ गई है। दरअसल इजरायली सेना अब जमीन के रास्ते गाजा में घुस गई है। गाजा के भीतर टैंक गरज रहे हैं, लगातार भारी बमबारी की जा रही है। इजरायली वायुसेना गाजा में सुरंगों और अहम इमारतों पर हमले कर रही है। आईडीएफ ने ठान लिया है कि वो हमास को खत्म करके ही मानेगी। इजराइल और हमास की जंग पर इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई हैं। इस युद्ध ने पूरी दुनिया को दो गुटों में बांट दिया है। पिछले 22 दिनों से इजराइल सेना गाजा पर लगातार हमले कर रही है, लिहाजा गाजा पट्टी में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि आखिर युद्ध किस दिशा में जा रहा है। सबसे पहले बात करते हैं इजराइल में हो रहे धमाकों की, जहां इजराइल की सेना गाजा में जमीन के रास्ते एंट्री ले चुकी है। इजराइल के ताकतवर टैंक हमास के ठिकानों को टारगेट कर रहे हैं। छोटी-छोटी सर्जिकल स्ट्राइक की जा रही है। गाजा में बमों की आग और धुआं रह रहकर गाजा के शहरों में सन्नाटे को चीर रहा है। हर तरफ से चित्कार उठ रही है। दिन रात सुबह शाम गाजा पर बम गिर रहे हैं। तबाही का ऐसा मंजर दुनिया ने हाल के सालों में शायद ही पहले कभी देखा होगा। जंग के 22वें दिन ये तबाही और गहरी और विभत्स हो गई है। दरअसल गाजा की तबाही का आलम कुछ ऐसा है कि यहाँ 40% इमारतें जमींदोज हो चुकी हैं। हर तरफ गिरी इमारतों का मलबा है। पानी, बिजली, इंटरनेट सब कुछ कट चुका है। इन तबाह इमारतों के बीच लोग जान की गुहार लगा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर इजराइल थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है। हमलों की रोज नई किश्त जारी हो रही है। 24 घंटे में इजराइल ने हमास के लगभग 250 से ज्यादा ठिकानों पर बमबारी कर दी है। इजराइल के मरकावा टैंक लगातार गाजा पट्टी की सीमा में दाखिल हो रहे हैं। फेंसिंग को तोड़कर ये टैंक लगातार गाजा में जा रहे हैं। ये फाइनल अटैक की तैयारी है। दो शहरों पर इजराइल की सेना ने जमीनी हमले किए हैं। ये शहर हैं बैत हानून और अल बुरेजी। दरअसल आईडीएफ प्रवक्ता ने कहा है कि शुक्रवार की रात आईडीएफ उत्तरी गाजा पट्टी के क्षेत्र में प्रवेश किया और जमीन पर गतिविधि बढ़ा दी। इस गतिविधि में पैदल सेना, इंजीनियरिंग, तोपखाने की सेनाएं हिस्सा ले रही हैं, जो भारी गोलाबारी के साथ है। ऑपरेशन का विस्तार युद्ध के सभी लक्ष्यों को पूरा करता है। हमलों में इजराइल व्हाइट फास्फोरस बमों का इस्तेमाल भी कर रहा है। इससे हमास भी दहल गया है। वेस्ट गाजा सिटी में इजराइल के ताजा हमलों में 100 लोगों के मरने का दावा किया गया। इजराइल के मरकाव टैंक गाजा पट्टी में हर तरफ तबाही मचा रहे हैं। अभी तक की रणनीति यह है कि इजराइल छोटे-छोटे जमीनी हमले करके हमास की कमर तोड़ रही है।